हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज की इस वीडियो में हम 2021 बैच के बारे में बात करेंगे, जिसमें हम एग्ज़ाम के पैटर्न के बारे में जानेंगे। 2021 में board exam का जो सब्जेक्ट वाइज पैटर्न रहेगा सभी सब्जेक्ट का, वो कैसा रहेगा। अगर हम 2021 का Board Examinations दे रहे हैं तो ये हमारे लिए बेनिफिट है या फिर इससे कोई लॉस होगा, तो इसके बारे में जानेंगे। साथ ही Syllabus रिड्यूस हुआ तो इसके बाद अपनी प्रिपरेशन को किस तरह से करेंगे, और कुछ भी कन्फ्यूजन होगा सब्जेक्ट वाइज टॉपिक वाइज जो भी रिमूव हुआ है चैप्टर्स, तो इसके बारे में भी हम लोग बात करने वाले हैं। ठीक है, तो बस वीडियो को पूरा आप शुरू से अंत तक देखते रहें। तो इसको स्टार्ट करने से पहले कल जो रिजल्ट निकली है क्लास टेंथ का और उससे पहले क्लास ट्वेल्थ का, इसके बारे में बात कर लेते हैं। देखो, जब भी रिजल्ट निकलती है तो सुसाइड का जो मामला है वो सामने आने लगता है। और मेरे यूट्यूब वीडियोस पे भी एक स्टूडेंट्स ने ये कमेंट्स करके बोला हुआ था कि सर मैं एक्सपेक्टेशन कर रहा था 80 का, जबकि आया है 67%, और मैं अपने स्कूल में टॉपर भी रहता रहा था, इसके बावजूद भी मुझे कम परसेंटेज मिली है। देखो, बहुत कम ऐसे बच्चों का ऐसा है जो कि एक्सपेक्टेशन से कम Marks मिले हैं, ज़्यादातर बच्चों का एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा Marks मिले हुए हैं। तो अब पता नहीं ऐसा क्यों है कि किसी बच्चे का कम Marks दे दिया गया, ऐसा होना नहीं चाहिए था। फिर भी अगर ऐसा हुआ है तो आपको पता ही है कि रीचेकिंग का आपको ऑप्शन मिलता है, तो आप कॉपी रीचेक करवा ले। लेकिन कभी भी अपने माइंड में, कभी भी अपने दिमाग में ये नहीं लाए कि मुझे सुसाइड करनी है। सुसाइड के बारे में आपको कभी सोचना ही नहीं है। देखो, मुझे ये कमेंट पढ़ के मुझे बहुत दुख हुआ कि बच्चे ऐसे कमेंट्स कर रहे हैं, और मैं जिस एरिया में भी रहता हूँ एक बच्चे ने ऐसा कर भी लिया है। आ, उसका फोर्टी परसेंट आया था तो उन्होंने सुसाइड कर लिया। ठीक है, तो ये देख के मुझे अच्छा नहीं फील नहीं हुआ। अब देखो, एक सिंगल परसेंटेज किसी का भविष्य नहीं तय करता है, आप लोग ये चीज़ अच्छे से समझे। तो सुसाइड के बारे में आपको सबसे पहले तो सोचना ही नहीं है कि मैं सुसाइड करूँगा या फिर करूँगी। अगर मैं खुद अपना बात करूँ, अगर मैं अपना बात करूँ, टेंथ में मेरा परसेंटेज ठीक था, मैं जितना चाहता था, जितना एक्सपेक्टेशन था उतना मुझे मिला था। इसके बाद अगर हम लोग ट्वेल्थ का बात करें, टेंथ के बाद जब मैंने ट्वेल्थ का एग्जामिनेशन दिया था तो मेरा परसेंटेज ओनली सिक्सटी परसेंट था, जो कि मैं कभी एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि मुझे इतने कम परसेंटेज मिलेंगे। लेकिन इसके बावजूद मैंने कभी हार नहीं मानी। मेरे दिमाग में कभी भी ये नहीं आया कि मैं सुसाइड करूँगा। मैं बस ये सोचता रहा कि मुझे आगे बढ़ना है। हालांकि देखो, डिसअपॉइंटमेंट फील होता है कि नंबर कम आया, ठीक है, गुस्सा भी आता है कि यार मेरे दोस्त है उसका इतना ज़्यादा Marks आ गया, मुझे कम मिला है। लेकिन ऐसा नहीं है कि आज वो आपसे आगे आए हैं तो कल आप उससे ज़्यादा नहीं जा सकते हो। आपके Marks अच्छे, एक बार लक साथ नहीं दिया, कॉपी सही साइन नहीं हुआ, मे बी कम Marks आ गया। ट्वेल्थ में आप दिखाओ कि आप क्या हो, ठीक है। तो इसी तरह से मेरा हुआ, ट्वेल्थ में मेरा मेरा Marks अच्छा नहीं आया, इसके बाद अगर हम लोग ग्रेजुएशन का बात करें तो बहुत ही अच्छा Marks आया, 75% के आसपास में आया। इसके बाद और इंक्रीज हुआ, जैसे मैंने एमएससी किया तो एमएससी में भी मुझे करीब 85% के आसपास मिला। तो देखा जाए तो हम लोग का एक सिंगल परसेंटेज एक क्लास का हम लोग का भविष्य निर्धारित नहीं करता है। तो इस चीज़ को समझे, कभी भी सुसाइड के बारे में नहीं सोचे, बस आपसे मैं इतना ही चाहूँगा। और इसके बाद मैं पेरेंट्स से भी एक आग्रह करूँगा कि कभी भी बच्चों को प्रेशराइज ना करे, प्रेशर ना दे कि पढ़ो पढ़ो पढ़ो। एक होता है ना कि 90% लाना ही या 95 नहीं लाया फिर मारना शुरू कर दिए। देखो ये सारी चीज़ें नहीं होनी चाहिए। आज का ही एक घटना हुआ है मेरे साथ, मतलब मेरे आसपास में एक पेरेंट्स है जो कि जिसको मैं एक बच्चा था उसको मैं पढ़ाता था, 80% उसका ऑलरेडी टेंथ में आया हुआ है, लेकिन इसके बावजूद भी आ, वो मतलब वो उस बच्चे से उस, उसके Marks से वो खुश नहीं है। तो वो मेरे पास आए थे, बोले थे कि मतलब 80% आया, इतना कम आया, हम लोग 90 का एक्सपेक्टेशन कर रहे थे। तो हम बोले देखिए बच्चे जैसा पढ़ेंगे उसको उसी के अनुसार नंबर मिलता है। हाँ मे बी कि कभी ऐसा होता है कि कॉपी साइन करने में मिस्टेक होती है, ये मैं समझ सकता हूँ, लेकिन ऐसा नहीं है कि एक बार अगर कम आया है, अगर आपको उम्मीद है आप उसको उस तरह से पढ़ा रहे हैं तो आगे चल के अच्छा आज नहीं किया आगे चल के वो अच्छा करेंगे, ठीक है। तो कभी भी बच्चों के ऊपर प्रेशराइज ना करे, उसको दबाव ना डाले। उसी की एक बहन है, अभी वो टेंथ का एग्जामिनेशन दिया हुआ है, टेंथ का एग्जामिनेशन उसका ख़त्म हुआ, 80% आया, उसी की एक बहन है जो कि मेरे पास अभी पढ़ती है। तो अब वो अभी नाइन्थ में है, अब उसके ऊपर पूरा प्रेशर उसके पेरेंट्स ने बना दिया है, तुमको 95 लाना है, तो आज जाके वो बहुत रो रही थी। तो ये मतलब मैं कहना चाह रहा हूँ उन पेरेंट्स से जो कि बच्चों के ऊपर प्रेशर देते हैं कि 95 लाना ही है, 100 लाना ही है। देखो इससे क्या होगा, उनको पढ़ने का मन भी करेगा ना तो वो मतलब उस प्रेशर के चलते पढ़ नहीं पाएंगे। हाँ आप मोटिवेट करो उनको कि पढ़ने में ध्यान दो, बोलते रहो, बट प्रेशर कभी भी नहीं बनाओ, उसको मारो पीटो नहीं। इससे आपको आपने थ्री इडियट्स मूवी देखी हुई है कि प्रेशर पड़ने पे क्या होता है, तो इस तरह का मामला सामने आते रहता है। तो मैं पेरेंट्स से भी आग्रह करूंगा कि बच्चों के ऊपर प्रेशर ना बनाएं, और दूसरा उन बच्चों से भी मैं एक आग्रह करूंगा जो कि सुसाइड करने के बारे में सोचते हैं कि मैं सुसाइड कर लूँगा, ऐसा कमेंट में भी आया था, तो वो ना करें, ठीक है। तो चलो ये चीज़ हो गया। अब हम लोग 2021 बैच के बारे में आते हैं। देखो स्टडी हम लोग कैसे स्टार्ट करेंगे पहले इसके बारे में समझते हैं। सबसे पहली बात, बेनिफिट है या फिर नहीं है 2021 के board exam में, बहुत फ़ायदा है, ठीक है। 2021 का जो बोर्ड एग्जामिनेशन हम लोग देंगे तो इसमें हमें बहुत फ़ायदा मिलने वाला है। सबसे बड़ा फ़ायदा तो Syllabus Reduction को लेके है कि Syllabus रिड्यूस हो गया, बहुत सारे चैप्टर्स कम कर दिए गए हैं। इंग्लिश में पैटर्न भी चेंज कर दिया गया है, हिंदी का पैटर्न चेंज हो गया है। आगे मैं पैटर्न के बारे में भी आप लोग को बताऊंगा। तो चैप्टर रिमूव होने से पैटर्न भी चेंज है, ठीक है।
अब देखो लॉकडाउन चल रहा है, लॉकडाउन की वजह से हम स्कूल नहीं जा पा रहे हैं, स्कूल नहीं जा पा रहे हैं तो क्या इससे मेरा नुकसान है? थोड़ा सा नुकसान हम कर सकते हैं कि नुकसान तो है, स्कूल नहीं जा रहे हैं तो, लेकिन हम लोग एक बेनिफिट ये भी हम लोग लेके चल सकते हैं कि बहुत सारे चैप्टर्स को कम कर दिया गया है। आप अगर स्कूल जाते या फिर नहीं जाते फिर भी आप उतना ही पढ़ते जितना अभी आप पढ़ रहे हो। अगर आप अभी पढ़ रहे हो तो स्कूल जाने के बाद भी उतना ही पढ़ते, ठीक है। तो अगर आप स्कूल नहीं जा रहे हो तो आपके पास ऑनलाइन क्लास करने के बहुत सारे ऑप्शंस हैं। अनअकैडमी में, में भी क्या आपको पैसा पे करना पड़ता है तो आपके पास यूट्यूब प्लेटफॉर्म है जिसमें आपको बहुत तरह के टीचर्स मिल जाते हैं, जहाँ पे आपको कहीं एनिमेटेड वीडियोज़ मिल जाएगी तो कहीं आपको पूरा अच्छे से लेक्चर मिल जाता है। तो देखो बहुत सारे चैनल्स हैं, आप सभी चैनल्स को सब्सक्राइब करके रख लो और जिस जिस चैनल से आपको जो जो चीज़ें अच्छी लगती हो उस चैनल से आप वही चीज़ें पढ़ो, ठीक है। मैं कोशिश कर रहा हूँ बच्चों को एनिमेटेड वीडियोस देने का ताकि कोई भी चीज़ उसको समझने में ज़्यादा परेशानी नहीं हो, ठीक है। तो ये हो गया। अब चलो रिड्यूस Syllabus को लेके हम लोग समझते हैं। इकोनॉमिक्स के बारे में मैंने इससे पहले एसएसटी में आप लोग को नहीं बताया था। बहुत सारे बच्चे कमेंट्स करके बोल रहे थे कि सर इकोनॉमिक्स में क्या चेंज हुआ है, कुछ चेंजिंग हुआ है नहीं। देखो इकोनॉमिक्स में कुछ भी चेंजिंग नहीं किया गया है, ठीक है। आ, एक पहले से ही जो फिफ्थ चैप्टर हम लोग का था वो पहले से नहीं पढ़ना था, इससे पहले ही हम लोग का डिसाइड किया गया था, पिछले साल 2020 में ही वही था। तो इकोनॉमिक्स में चार चैप्टर है जो कि हमें पढ़ना है, लास्ट का चैप्टर हमें नहीं पढ़ना है, उसमें कुछ भी रिड्यूस नहीं है, ठीक है। लास्ट चैप्टर पहले से रिमूव है, तो चार चैप्टर वन से लेके लगातार फोर चैप्टर तक आपको इकोनॉमिक्स में पढ़ना है। अब मैथमेटिक्स में थोड़ा बहुत कन्फ्यूजन किस में था, तो क्वाड्रेटिक इक्वेशंस में और अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में था। तो दोनों में से जो वर्ड प्रॉब्लम टाइप क्वेश्चन है आप उसको बस हटा दो। क्वाड्रेटिक में आपको वर्ड प्रॉब्लम का कोई भी क्वेश्चन नहीं बनाना है, चाहे वो एक्सरसाइज पहला से हो, दूसरा से हो, तीसरा से हो, कोई भी एक्सरसाइज का आपको वर्ड प्रॉब्लम क्वेश्चंस नहीं बनाना है, ठीक है। ये बात बस आप लोग ध्यान में रखें। अब अगर हम लोग मैथमेटिक्स में आगे का ही बात करें तो बाकी सारी चीज़ें तो मैंने आपको बताई हुई है, डिस्क्रिप्शन पे लिंक भी दे दूंगा, आप देख भी सकते हैं अगर आप अभी तक आपने नहीं देखा हुआ होगा तो, ठीक है। बाकी सारी चीज़ें क्लियर है। और एक मैंने आपको गलती से बता दिया था शायद एज्यूम्ड मीन मेथड रिमूव होगा, ठीक है, तो मतलब उसको हटा दिया गया है। देखो एज्यूम्ड मीन मेथड को नहीं हटाया गया है, स्टेप डेविएशन मेथड को हटाया गया है, ठीक है। तो ये हो गया कि हमें स्टेप डेविएशन मेथड नहीं पढ़ना है, एज्यूम्ड मीन मेथड पढ़ना है, ठीक है। तो ये थोड़ी सी मैंने पिछले वीडियो में एक छोटी सी मिस्टेक की थी, और साथ ही स्टैटिस्टिक्स से जो ग्राफ वाला क्वेश्चन था वो भी हमें नहीं पढ़ना है, तो ये भी मैंने आपको नहीं बताया था, ठीक है। तो ये हो गया क्लियर। अब इसके बाद अगर हम लोग हिस्ट्री में बात करें तो मैंने ऑलरेडी आपको सोशल साइंस में सारे सब्जेक्ट में बता दिया है। हिस्ट्री में the rise of nationalism in Europe और the rise of nationalism in India, सिर्फ दो चैप्टर, ठीक है, बाकी कुछ नहीं पढ़ना है। और बाकी सारे चैप्टर्स तो सारे सब्जेक्ट में तो क्लियर है ही, ठीक है। बस थोड़ा बहुत इसमें कन्फ्यूज़न था। संस्कृत में कुछ भी रिमूव नहीं हुआ है, ठीक है। हिंदी में जो चैप्टर्स रिमूव हुए हैं उसके लिए ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाया हुआ है, डिस्क्रिप्शन पे लिंक मिल जाएगा, अगर आपने अभी तक नहीं देखा हुआ होगा तो जाके देख सकते हैं।
अब हम एग्ज़ाम के पैटर्न के बारे में बात करते हैं। जैसा कि मैंने आप लोग को इससे पहले ही एक वीडियो में बताया हुआ है, इंग्लिश में 50% एम सी क्यू क्वेश्चन अब रहेगा और हिंदी में भी 50% एम सी क्यू क्वेश्चन रहेगा। अब इंग्लिश का जो पेपर का पैटर्न रहेगा वो दो पार्ट में रहेगा, part A part B. Part A से 40 मार्क्स के सिर्फ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस रहेंगे और पार्ट बी से सिर्फ हम लोग का थ्योरेटिकल टाइप क्वेश्चंस रहेगा। इसमें इंग्लिश में एक जो सबसे बड़ा चेंजिंग किया गया है वो राइटिंग और लिटरेचर जो मेन कोर्स बुक है यहाँ से किया गया है। पहले राइटिंग सेक्शन से ट्वेंटी मार्क्स के क्वेश्चंस आते थे, अब टेन मार्क्स के क्वेश्चंस आएंगे। और पहले लिटरेचर से थर्टी मार्क्स के आते थे तो उसको फोर्टी मार्क्स कर दिया गया है। इसमें फ़ायदा अब हम लोग का है, इसमें फ़ायदा क्या होगा कि चैप्टर एक तो रिमूव कर दिया गया है, करीब सात चैप्टर रिमूव हो, हो चुके हैं। अगर हम लोग दोनों बात करें, एक फर्स्ट फ्लाइट और the foot print without feet, इन दोनों किताब का अगर हम लोग बात करें तो दोनों किताब से मिला के करीब आठ से दस चैप्टर को रिमूव किया गया है। पोएम को भी हम यहाँ पे इंक्लूड करके बोले तो, तो यहाँ पे चैप्टर्स भी कम कर दिया गया है और इसका जो मार्किंग है स्कीम उसको भी बढ़ा दिया गया है। तो ये तो हमारे लिए बेनिफिट है। बस स्टोरी हमें समझनी रहती है, स्टोरी हम समझ लिए आराम से हम जाके आंसर्स को लिख सकते हैं। क्वेश्चंस का आंसर हमें याद करने का आवश्यकता नहीं है, स्टोरी को बस आप लोग अच्छे से समझे। इसके लिए भी मैंने एनिमेशंस के साथ स्टोरी को समझाया हुआ है इंग्लिश में सभी चैप्टर्स को, ठीक है। तो आप ज़रूर एक बार देखें, वॉच करें, आपको सारा स्टोरी समझ में आ जाएगा। तो ये हो गया। अच्छा, हम लोग बात आता है कि ये Syllabus रिड्यूस को लेके हो गया। अब हम लोग आते हैं कि किस तरह से हम लोग सब्जेक्ट वाइज तैयारी कर सकते हैं। सबसे पहले मैथ्स के बारे में आते हैं। मैथ्स में ज़्यादा कुछ रिमूव हुआ नहीं है और 2021 बोर्ड एग्जामिनेशंस के लिए किसी सब्जेक्ट में हमें सबसे ज़्यादा मेहनत करने की आवश्यकता है तो वो मैथ्स और साइंस में है। साइंस में फिर भी हम लोग थोड़ा बहुत लेस बोल सकते हैं, लेकिन अगर आपको मार्क्स अच्छा ऑब्टेंट करना है, 90 प्लस चाहिए, तो आप मैथ्स में ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें। आप मैथ्स में जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे आपके परसेंटेज उतने भी ज़्यादा हाई जाएंगे, क्योंकि इस बार एसएसटी में बहुत सारा चैप्टर्स को रिमूव किया गया है, तो सभी बच्चे एसएसटी अच्छा करेंगे तो वो आपके लिए ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगा। अगर हम लोग इंग्लिश का बात करें तो इंग्लिश भी आपका अच्छा जाएगा। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सबको इंग्लिश में अच्छे मार्क्स ऑब्टेंट करोगे। अ, मैं आप लोग को अच्छे से तैयारी भी करवाऊँगा। इसके बाद हिंदी में भी आपके मार्क्स अच्छे आ जाएंगे, संस्कृत में भी आ जाएंगे। इसके बाद सोशल साइंस तो मैंने आप लोग को बता ही दिया है। तो देखा जाए तो सभी मार्क्स, सभी में अच्छे मार्क्स आ जाएंगे। साइंस में भी आपको अच्छे मार्क्स आ जाएंगे, क्योंकि साइंस में भी बहुत सारे चैप्टर्स को रिमूव किया गया है, लेकिन मैथ्स में ज़्यादा चीज़ रिमूव नहीं हुआ है। तो इस वजह से अगर कहीं हम लोग का परसेंटेज घटेगा तो वहाँ सिर्फ मैथ्स से ही घटेगा। तो मैथ्स में जो बच्चे अभी ध्यान दे रहे हैं वो आप लोग प्रैक्टिस करके उन क्वेश्चंस को बनाएं तो मैथ्स हमें ज़्यादा अच्छे से समझ में आता है, मतलब जल्दी क्वेश्चंस बनेगा। आप जितना ज़्यादा ज़्यादा लिख के प्रैक्टिस करोगे बना बना के, और अलग-अलग किताब से पढ़ने की कोशिश करो। कभी हम एन सी ई आर टी से बनाए, कभी N C E R T exemplar से बनाए, तो कभी आर एस अग्रवाल से बना लिए, तो इससे आपका प्रैक्टिस अच्छा होगा और आप अच्छे मार्क्स ऑब्टेन कर सकते हो। सोशल साइंस में आप कोई भी स्टोरी को, मतलब जो भी चैप्टर्स है, क्वेश्चंस का आंसर रटने की आवश्यकता नहीं है, उसको आप अच्छे से स्टोरी वाइज समझो। चैप्टर वन में स्टोरी क्या है, हमें पढ़ना क्या है, इस चीज़ को अगर आप समझ लेते हैं तो आप आराम से अच्छा स्कोर कर सकते हैं, चाहे वो हिस्ट्री हो, ज्योग्राफी हो, इकोनॉमिक्स हो। स्टोरी उसका समझे, उसमें क्या है, चैप्टर वन में आखिर क्या दिया हुआ है, उस चीज़ को अगर आप समझ लेते हैं तो आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगा। देखो साइंस में अगर आप नंबर ऑब्टेन करना चाहते हो, सबसे पहले फिगर का अच्छे से प्रैक्टिस करो, और दूसरा चीज़ कि जो उसके न्यूमेरिकल्स टाइप्स क्वेश्चंस होते हैं, यानी क्वेश्चंस का आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करना है। आप चैप्टर समझ लोगे, सबसे ज़्यादा मुश्किल काम होता है साइंस में नंबर ऑब्टेन कर पाना। अच्छा साइंस में अच्छा वही बच्चे ऑब्टेन कर पाते हैं नंबर जो क्वेश्चंस का ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करते हैं। चैप्टर आपको कितना भी अच्छा से क्यों ना समझ में आ गया हो, लेकिन जब तक आप क्वेश्चंस का बना, प्रैक्टिस नहीं करेंगे, न्यूमेरिकल, फिगर्स या फिर जो भी क्वेश्चंस होंगे एक्स वाई एलिमेंट्स टाइप में जो केमिस्ट्री में या फिर फिजिक्स में क्वेश्चंस पूछा जाता है, तब तक आपके मार्क्स अच्छे नहीं आएंगे। ठीक है, तो साइंस में कोशिश करो ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस को बनाने का, याद मतलब याद नहीं करना है, प्रैक्टिस करनी है, बनाना है, कॉपी में लिखनी है। ठीक है, लिखते लिखते हमें जो है ऑलरेडी याद हो जाता है। तो ये हो गया। हिंदी और इंग्लिश में तो मैंने बता ही दिया आप लोगों को, फिफ्टी परसेंट एम सी क्यू क्वेश्चन आएंगे। इंग्लिश में अच्छे से आप स्टोरी पढ़ लो, हिंदी में भी अच्छे से आप स्टोरी की तैयारी कर लो, आप अच्छे मार्क्स ऑब्टेन कर सकते हो। ठीक है, और अंत में बस बस मैं आप लोग को एक ही चीज़ कहूँगा कि जो भी चीज़ें आप अभी पढ़ रहे हैं, चाहे वो ऑनलाइन के थ्रू मैं आप लोग को जो भी पढ़ा रहा हूँ या फिर आप कहीं और से, कहीं दूसरे जगह से पढ़ रहे हो, उसको आप लोग कॉपी में ज़रूर लिखो, उसका नोट्स बनाओ। ये नोट्स हमें काम देती है उस टाइम जब हमारा एग्ज़ामिनेशंस आता है। ठीक है, जैसे एग्ज़ामिनेशंस आ जाती है तो उस टाइम यही नोट्स काम देता है। हम उसी नोट से जब पढ़ते हैं जहाँ से हम समझे हैं, जैसे मेरी वीडियो से अगर आप कोई चैप्टर्स को समझे हो तो अगर आप मेरी नोट्स को पढ़ोगे तो आपको तुरंत याद हो जाएगा। तो इसी तरह से आप किसी भी वीडियो से समझ रहे हो या फिर किसी टीचर के थ्रू समझ रहे हो, ऑफलाइन ही आपको मान लीजिए कि चलो कोई टीचर समझा रहा है, वो नोट्स लिखवा रहा है, वो और वही चीज़ आप समझ रहे हो, तो वो चीज़ जो आपने लिखा समझा है तो वो टीचर जब तक कि वो चीज़ लिखाएगा नहीं, आप बाद में उस चीज़ को भूल जाओगे। लेकिन अगर कोई टीचर उस चीज़ को लिखा देता है, लिखवा देता है, तो लिखवा देने के बाद आपको वो चीज़ तुरंत फिर समझ में आ जाती है। तो जो भी चीज़ आप पढ़ते हो उसको कॉपी में लिखते रहो, अपने नोट्स को बनाते रहो, तो आप बहुत अच्छा मार्क्स ऑब्टेन कर सकते हो। और 2021 का बोर्ड एग्जामिनेशन का रिजल्ट 2020 से भी बेटर हो ऐसी उम्मीद है और होगी। और हर साल जो है रिजल्ट जो है अच्छी होती आ रही है और आगे भी और अच्छी होगी। तो बस आज इतना ही। और भी इसी तरह की वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। Thank you.